ये हम लोगों के भगवाद आप अनुसूची जाती जन जाती और महिलाओं के लिए जाती जाती है क्या क्या नहीं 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 है लोगों के बारे में सितला हफसत और स्रमनाक बारे कहीं भी जाती जाते हैं और फिर दूसरी बार हमारे ऐसे सुखास्त के नेता जो निकीज कुमार से उमर में भी बड़ा है जाती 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 है और कर सकते हैं कि वालिफिकेशन उनों ने अर्शत पुदहत्तर में फ्राप्त गया और इकनमाजी च्यार्शत में डिगरी आउनर्स के साथ आया है काने का मतलब कि कम से कम विधान सवा में चुने हुए छोटे बड़े कोई भी हो सभी बानिये सदसुआ करते हैं उनके परती आदर सुचक सब निकाल माचाई है कि और कहा कि जीतन मांगी को कौन कहता है कि मुखमंत्री यह बड़ा मुखमंत्री है और आप नों को भी आड्रेस किया कि इनको बड़ी तर्जी आप दे रहे हैं इनको तर्जी देना बंद कीजिए यह मुखमंत्री नहीं इनको कोई इसको कोई अकल नहीं है तो इस तरह से अपमानित किया गया हम समझते हैं कि वह जीतन मांगी का अपमान नहीं है सभी जिहार और हिंदुस्तान के जो दलिक लोग हैं उनका अब्योंगान मोहने किया एक राज का मुख मंत्री जो तेरा क्रोर जनता का परतिजित्व करते हैं और उनके मुखार विंद से ये सारी बातें जो आई वो जिस्चित रुप में विशादिये हैं और जितनमा जी क्य प्राब और रहा था आप लोग कहते हैं हमारे और भाजपा के बढ़े नेता बोलेंगे कि जो आरचन समंदी बील लाया और कोटा बढ़ाने की बील लाया अंपीशन में भी हम लोग सब एक मत से उसको पारित किया समर्थन दिया तो फिर उसमें विरोज की कौन बात आती है सिर्फ हमने ये कहा कि बावा भीम राव अंबेतकर जब समिधान लागुप करने की बात हुई और अरचन देने की बात हुई तो उन्हें कहा था कि दस वर्षों में समिक्षा होनी चाहिए आप 18 ब्रस ब्यतित कर दिये आपके छोट बड़े भाई भी 15 ब्रस मुक्ष मंत्री में रहे आखिर क्यों नहीं इसका समिक्षा हुआ और हम बताते हैं कि 16% कोटा हमको होना चाहिए था अगर आज जांच किया जाएगा तो वो 7 या 8% से जारा नहीं है दूसरी बात हमने बोला कि यहां के जो पदादिकारी हमारे सिडूल कास्ट के हैं उनके लिए और रोश्टर लागू है और रोश्टर लागू होने को उब्रांग सोला परतिसाथ परमोशन में आरक्षन मिलना चाहिए लेकिन आज हमारे सिडूल कास्ट और सिडूल टाइप्स के पदादिकारियों की इंति अगर की जाए तो तीन पॉइंट साथ परतिसाथ उनका परत इतने ही कहने पर भढ़क गये कि इसको कुछ आता है इसको हमने मुखमंती बनाया हम कहते हैं कि आपको भाजपा ने मुखमंती बनाया अब तो इसी तरह से धुलमूल नीति करकर पल्टू राम बनकर करके आशता में हैं और जीतन मांजी को आप अपना सुभाब से नहीं बनाया था आप समझाता कि जीतन मांजी अनुसुटी धाती में भुईया मुसर का सब्लोग है अब हुईया मुसर लोग बाव सीधा होता है हम इसको बना देंगे तो जो कहेंगे वो करेगा चुकि 2014 में चुनाव जो हार होने लगा कि आप रिस्तिफ़ाद व इस्तिफ़ाद लेकर आधे करके एक ऐसे मुलाइं आदमें को बनाने का कांग Hana करें और दो महिना तक संथ्मूट में हमने किया बाद में आप ही लोग ने कहा कि जीतन मांजी रंबैर स्टेंप इंसे पहरस चलता है तो फ़िर हम अपन बावा भीम राव अम्वेदकर के चर्णों में अपना मालाद पहना करके और हम लोग रिकॉंसायल करना चाहते थे कि बावा हम लोग क्या करें निकिस कुमार को सत्बूधी दें और आज ताला नहीं खोला गया बिधान सवा में भी बोलने का मौकर नहीं दिया और आज यहां पर बावा का मुर्ति पर मालार्पन करने से भी रोका गया इतना जगहन अपराद हम समझते हैं कि बिहार के दलित पिश्रावर के लोग महिला लोग नहीं परदास करेंगे और ऐसा यह न किये हैं तो हम लोग छट के बाद दिल्ली के जो हम राजधानी है वो राजगाट में भी महात्मा गानी के सामने भी हम लोग प्रात्ना करेंगे कि नितीज कुमार के सत्भुधी दे और लोगों से कहेंगे कि ऐसे आदमी जो दिमाग्या पल मने एक तरह से दिवाल या पन हो गया है उनका दिमाग का ऐसे लोगों को प्रिक मंत्री के पत पर रहने का कोई हक नहीं इसके लिए भी जरूरत पड़ी तो कानूनी करवाई भ